Hello friends, this is Meenaz and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। आप सब अपना ध्यान रखिए और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मेरी अम्मी की एक और ख़ास रेसिपी जो नहायत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। इसे वो एक अलग ही तरीके से बनाते थे, तो चलिए मैं उनको याद करते हुए आपसे शेयर करती हूँ chawal ki kheer aur meethi puri। Meethi puri बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी दो बाउल Maida, एक बाउल यानी छः से सात टेबल स्पून पीसी हुई शक्कर, थ्री टेबल स्पून यानी वन फोर्थ कप Desicated coconut यानी Khopre ka powder, three tbsp Baarik suji यानी Rawa, हाफ टी स्पून Ilaichi Powder, हाफ टी स्पून नमक, दो टेबल स्पून Desi Pure Ghee और ज़रूरत के हिसाब से जितना पानी चाहिए उतना ही लेंगे। पूरी का डो बनाने के लिए मिक्सिंग बाउल में हम एक एक करके सारी चीज़ों को मिला लेंगे। सबसे पहले Maida डाल दें, इसके बाद पीसी हुई शक्कर, Baarik suji यानी Rawa, Desicated coconut, Ilaichi Powder और नमक। मैंने हाथ अच्छे से धो लिया है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें टू टेबलस्पून देसी घी डाल दें और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। सारी चीज़ें घी में अच्छे से मिक्स हो गई हैं या घी सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम आटे को इस तरह से मुट्ठी में बंद करके चेक कर लेंगे। इससे पता चलता है कि घी भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी लेते हुए हम डो तैयार कर लेंगे। शुरू से ही ध्यान रहे, डो को हमने सख्त रखना है, सॉफ्ट नहीं रखना है। डो हमारा रेडी है। अब इसे करीब तीस मिनट तक सेट होने के लिए रखेंगे ताकि सूजी आटे में अपनी जगह बना ले।
डो को हमने 30 मिनट के लिए इस तरह कवर करके साइड में रख दिया। इस बीच बनाते हैं खीर। तो आइए देखते हैं खीर के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। एक लीटर दूध, मैंने यहाँ अमूल ताज़ा टोन Milk लिया है, आप चाहे तो डेयरी का भी ले सकते हैं। आठ टेबल स्पून शक्कर, जैसे आपको मीठा पसंद हो कम ज़्यादा कर लें। वन फोर्थ कप चावल। चावल को मैंने धो के सुखाया और मिक्सी में इस तरह दरदरा पीस लिया है और फिर इसे मैंने पानी में भिगो के रखा है इस तरह से। बादाम पिस्ते को भी एक घंटा पानी में भिगो के रखा और फिर इसके छिलके निकाल कर बारीक काट ली हूँ। ये करीब एक बाउल है। One tablespoon custard powder, half teaspoon Ilaichi Powder और एक पिंच Saffron का लिया है। फ्लेम ऑन है। खीर बनाने के बर्तन में सबसे पहले थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि दूध डालते वक्त पतीली की डायरेक्ट हीट ना मिले। फ्लेम को मीडियम टू लो पर ही रखना है। दूध बॉईल होने तक हमें इंतज़ार करना होगा। दूसरी तरफ एक पैन में भीगे हुए चावल को पका लेंगे। इसमें हम पानी तीन गुना ज़्यादा डालेंगे। दूध में उबाल आना शुरू हो गया है और चावल में भी अच्छा उबाल आ रहा है। इसे हम कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। आप देख सकते हैं चावल हमारा पक गया है। अब इसे हम फ्लेम से हटा देंगे। अब एक पैन में वन टीस्पून घी डाल दें और हमने जो बादाम पिस्ते को काट के रखा है उसे घी में तीन से चार मिनट भून लेते हैं। अब इसे एक बाउल में निकाल लें। दूध में भी कितना अच्छा उबाल आ रहा है। अब इसमें हम शक्कर को मिला लेंगे। साथ ही साथ Ilaichi Powder डालें और चम्मच से हिलाते रहें। खीर को रंग देने का काम केसर भी बखूबी करता है। अब इसमें हम Saffron को भी ऐड कर लेंगे। एक बाउल में Custard powder को टू tbsp ठंडे पानी में अच्छे से मिक्स कर लें। ये अच्छे से मिक्स हो गया है और इसे भी खीर में हम मिला लेंगे।
अब इसमें ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड कर लेना है। हर एक चीज़ डालने के बाद आपने चम्मच को हिलाते रहना है, क्योंकि दूध अगर लग जाए नीचे तो इसका टेस्ट ठीक नहीं होगा। अब एक बाउल में एक चम्मच दूध ले लें और इसमें करीब दो टेबलस्पून पके हुए चावल मिक्स कर लें। इस तरह से। अगर हम पके हुए चावल को डायरेक्ट दूध में मिला लेते हैं तो चावल के गट्टे बन जाएंगे और इस तरह करने से चावल इजीली दूध में घुल जाएंगे। इस तरह से फिर से एक चम्मच और दूध ले लें और दो चम्मच चावल के मिक्स कर लें। इस तरह थोड़ा-थोड़ा दूध लेकर हम चावल को खीर में मिक्स कर लेंगे। पूरी फ्राई करने के लिए कढ़ाई में घी डाला है। 30 मिनट से ज़्यादा हमारा डो ने अच्छे से रेस्ट कर लिया। अब इसकी हम पूरी बनाते हैं। एक बार फिर से इसे गोंद लें। इसके अब एक साइज़ के पेड़े बना लेंगे। थोड़ा सा घी लगाते हुए इसे हम बेल लेंगे। इतनी थिकनेस होनी चाहिए। घी गरम हो चुका है। अब आहिस्ते से इसमें पूरी को डालकर स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। पूरियों को घी में तलने से खस्ता होती है। गोल्डन ब्राउन होने तक अलट-पलट करके फ्राई करना है। इसे हम निकाल लेंगे। इस तरह एक-एक करके सभी पूरियां स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे।
खीर अच्छे से पक गई है और गाढ़ी भी हो गई है। अब इसके फ्लेम को बंद करते हैं और गर्मा-गर्म खीर और पूरियाँ सर्व कर लेंगे। दूध, चावल और बादाम पिस्ते का हेल्दी कॉम्बिनेशन ये खीर है। ऐसा कोई नहीं जो इसे नापसंद कर ले। रेसिपी अच्छी लगी हो तो देर किस बात की, जल्द से जल्द बनाएं और मज़े लेके खाएं। comment ज़रूर करें, मुझे आपके comment का इंतज़ार होता है। वीडियो को like करना ना भूलें और अपने अजीज़ व अकारिब में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए हो तो SUBSCRIBE करना ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye.